हाई फ्रेंद्स वेलकम बैक तो मैं चानल हीलर आफ दी एज़स डबल वन डबल वन कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे आज में करने वाली हो रीडिंग कि कौन आने वाला है आपकी लाइफ में क्या ये कोई नया परसन है या ये वही परसन है आप जिनके साथ हो या फिर कोई और चलिए जानते हैं कि आपके लाइफ में क्या होने वाला है दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने हैं दो पाइल आपको इन पाइल में से कोई एक पाइल इंट्यूटिवली सलेक्ट करना है आप देख सकते हैं पहला पाइल है केरिंग कनेक्शन नंबर फोर्टीन और दूसरा पाइल है एंजल ओफ लव नंबर फोर्टीन दोस्तों आपको जो भी पाइल सबसे ज़्यादा अट्राक्ट कर रही है आप उस पाइल की रीडिंग देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं रीडिंग पाइल नंबर वन केरिंग कनेक्शन से हाई फ्रेंड्स वेलकम बैग तो जिन्होंने में सेलेक्ट किया है केरिंग कनेक्शन का कार्ड तो आईए जानते हैं आपके परसन के बारे में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि यह जो आपके परसन हैं या फिर जो आने वाले हैं यह बहुत ही मैच्योड परसन है मैच्योड याने की उन्हें देश दुनिया आसपास सबकी खबर है उन्हें पता है कि उन्हें अगला कदम क्या लेना है दोस्तों अगर आप किसी रिलेशन्शिप में अल्रीडी एक्जिस्ट करते हैं तो यह रिलेशन्शिप आपका बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें प्यार है भरोसा है बालेंस है और एक जिन्दिगी को सरल बनाने का आश्रा भी है दोस्तों यह जो परसन है यह फिनाशियल भी बहुत स्टेबल परसन है इन परसन को यह भी पता है कब दिल से सोचना है और कब दिमाग से दोस्तों ये person जो है emperors की energy में है यानि की ये person बहुत creative भी है ये person किसी artistic line से हो सकते हैं ये person financial line से भी हो सकते हैं यानि की banking sector से भी हो सकते हैं दोस्तों ये person को हो सकता है गाना बजाना बहुत पसंद हो या फिर ये भी हो सकता है कि ये किसी multinational company में बहुत अच्छे position hold करते हो दोस्तों अगर आप single हैं तो ये high time है mingle होने का क्योंकि आपके life में एक new person आ रहे हैं ये person खुद को हमेशा fool की energy में रखते हैं यानि की बेपरवा बेपरवा यानि की ये नहीं कि इन्हें कुछ आसपास का पता ही नहीं इसका ये मतलब है कि इन्हें पता है कि एक divine energy है जोने हमेशा guide करती थी करती है और खरती रहेगी दोस्तों मैं इस person के बारे में ये भी बताना चाहूंगी कि ये person क्योंकि established हैं यानि कि इन्होंने अब तक अपना base बना लिया है अपनी life में अपनी experiences के साथ तो इनके आसपास envy भी बहुत है यानि कि वो लोग जो उन्हें नीचे गिराना चाहते हैं जिन्हें ऐसे लोग पसंद नहीं जो कामयाब होते हैं पर इस इन्सान को ये पता है कि इन्हें आगे कैसे बढ़ना है दोस्तों मैं एक और बात बताना चाहूंगी कि ये एक balanced person है ये अपनी personal life और professional life को balance लेकर कैसे चलना है ये भी इन्हें बहुत अच्छे से आता है दोस्तों कुछ important dates है जो आप note कर सकते हैं जो आपके आने वाले life में इस person से related हो सकती है dates है number 14 number 7 number 2 number 20 ये dates कुछ important है दोस्तों मैं आपको एक और information देना चाहती हूं कि ये जो आपका भी time चल रहा है ये एक high time है अगर आप meditation करते हैं अगर आप yoga करते हैं या अगर आप भगवान पे आस्था या भरोसा रखते हैं या फिर आप जिस पे शक्ती को मानते हैं कि हाँ वो है तो आप इस चीज़ पे लगे रहिए क्यूं? क्योंकि वही आपको सही रास्ता दिखाएंगे मैं एक और बात आपको बताना चाहूंगी कि ये जो परसन है इन्हें छोटी छोटी चीज़े बहुत अच्छी लगती हैं यानि कि आप उन्हें बद्दे पे कोई बड़ा सब्प्राइज देना चाहोगे उससे अच्छेने वह लगेगा कि अगर आप उन्हें छोटा सा गुलाब दे के ही क्यों आविश कर दो तो ये परसन कुछ ऐसे क्यरेक्टरिस्टिक के होंगे दोस्तो कुछ इंपॉर्टन्ट आपके लिए मैसेज़स भी है इंजिल के तरफ से जो मैसेज़स आपको देना चाहते हैं वो ये है कि the energy is gaining momentum और balance spirituality and practicality यानि कि ये जो समय है ये बहुत मूल्य समय है अगर आप इश्वर की अराधना करते हैं तो आपको वो मिलेगा जो आपने कभी सोचा भी नहीं है दोस्तों और ये बहुत high time है खुद को पहचानने का और आपने जो अब तक ये patience बना के रखा है अपनी life में इसमें भी पहुत सारी खुशिया आने वाली है तो दोस्तों ये थी आपकी reading I hope आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो चानल को subscribe जरूर करें इस वीडियो को लाइक जरूर करें देखने के लिए थांक यू सो मच है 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 फ्रेंद्स वेल्कम बैक तो अगर आपने सेलेक्ट किया है पाइन नमबर टू यानिकी एंचल अफ लव तो ये काट्स आपके लिए आये हैं आई होप आपको सारी काट्स नजर आ रहे होंगे चलिए बताते हैं आपके इस परसन के बारे में दोस्तों सबसे पहले अगर मेरी नजर पढ़ती है तो एक काट पर पढ़ती है वो है ते स्टार कार्ड यानि यह परसन जो है एक स्टार सीड हो सकते हैं दोस्तों मैं आपको कुछ और ट्रेट्स पताना चाहूंगी इस परसन के बारे में दिस परसन माइट बी एन एक्वेरियस परसन एर साइन से भी हो सकते हैं यह परसन और दोस्तों यह परसन जो आपके होंगे यह आपके सोलमेट हो सकते हैं दोस्तों मुझे यह कार्ड सीख कर यह नजर आ रहा है कि इन्हें भी अपना दिल किसी को देना है यानि कि इनका भी दिल खाली है दोस्तों यह परसन एक healer भी हो सकते हैं एक mentor भी हो सकते हैं पर ये जो भी हैं काफी समझदार इनसान है इस इनसान को पता है कि इनके life में क्या होने वाला है ये person काफी intuitive है बहुत sharp है और बहुत पुकते हैं काइदे कानून को लेकर दोस्तो इस person ने भी life में बहुत ठोकरे खाई हैं चाहे इनकी personal life हो चाहे इनकी ये professional life हो पर इन्होंने वक्त के साथ साथ उन सारे चीजों का lesson learn भी किया है दोस्तो cards देखकर मुझे ये भी पता चल रहा है कि ये चो person आपके life में आने वाले हैं ये divine timing पे होने वाला है और ये divine timing कि आप बहुत करीब बहुत चुके हैं क्यूंकि ठीक star के card के नीचे the world का card है और अगर आप देख सकते हैं दोस्तों तो हमारे पास दो-दो star के cards आए हैं यानि कि ये वो person भी हो सकते हैं जिने आप काफी दिनों से जो है मैं कहलो काफी सालों से आप जिने manifest कर रहे हूं कि तो ये person आपकी लाइफ में आने वाले हैं कि दोस्तों मुझे cards देखकर ये भी नजर आता है कि ये person काफी लॉयल है कि ये person अभी फिलहाल financially stable तो है पर शायद खुद को balance करने में थोड़ी दिक्कत इन्हें आती है दोस्तों मुझे एक और चीज नजर आता है कि ये person कभी कभी कुछ situation में थोड़ी कमजोर पर जाते हैं किसी decision लेने में दिल के मामलों पर पर ये दिल की जादा सुनते हैं दोस्तों ये cards हमें ये भी indicate करते हैं कि ये person जो है बहुत जादा romantic है ये person को बाहर घूमने जाना travel करना बहुत पसंद है और मुझे ये भी बताते हैं ये cards कि ये person जो है इन्हें खर्च करना भी बहुत अच्छा लगता है दोस्तों ये cards मुझे ये भी शो करते हैं कि आप अपने dream man को पाने का time आ गया है दोस्तों अगर आपने सोच रखा है कि आपके life में कोई सच में आने वाला है आपके सपनों का राजकुमार या राजकुमारी तो वो सच में आपके life में आने वाली है दोस्तों इस person को light colors बहुत पसंद है light colors यानि कि pink या फिर red, orange, yellow दोस्तों कुछ important dates भी है जो आपके लिए important हो सकते है या तो आप शायद उस दिन उन से मिले या फिर वो उनका birth date हो ये कुछ भी हो सकता है so dates है 30, 30, number 3, number 9, number 6 और number 13 ये dates important हो सकते हैं so दोस्तों आपके लिए जो advice है divine के तरफ से वो ये है कि अपने dreams पर भरोसा रखें ये आप यूही नहीं देखते इसका outcome क्या होगा? ये भी आपको मिलेगा और बहुत ही अच्छा मिलेगा क्योंकि ये आपका divine time है अपने soulmate या twin flame से मिलने का और आप एक और advice देख सकते हैं जो divine के तरफ से है you are very close to achieving your goal यानि अगर अब तक आप अभी single है तो आपको वो person बिलकुल मिलने वाला है दोस्तों अगर आप relationship में भी है तो उसमें भी अब balance आने का time आ गया है जो भी चीज अब तक confusion में चल रही थी या फिर आप दोनों के बीच में किसी ने किसी कारण से balance नहीं बन पा रहा था वो भी हो जाएगा तो दोस्तों have faith in your almighty तो ये थी आपकी reading I hope आपको पसंद आई हो पसंद आई हो तो इस channel को like करें subscribe करें दोस्तों के साथ share करें thank you so much for watching my reading